भारत देश में kinner का वजूद हमारे धर्म और शास्त्रों में भी मिलता है और हमारे देश में kinner के लिए प्रत्येक व्यक्ति के मन में अलग अलग तरह की बातें आती हैं। कहा जाता है कि kinner अगर किसी इंसान को बद्दुआ दे दे तो उसका नाश हो जाता है। एक तरफ ये भी कहा जाता है कि kinner को हमेशा अलग इंसान के रूप में देखा जाता रहा है, क्योंकि किन्नरों के रीति रिवाज सभी धर्मों से अलग होते हैं। kinner अपना पेट पालने के लिए लोगों के घरों में त्यौहार या शादियों के अवसर पर जाकर बधाई मांगते हैं। kinner जो मांगते हैं उनका वो चीज़ देनी पड़ती है, अगर नहीं दी तो उसका नतीजा बेकार होता है। आज हम आपको ऐसी एक खबर बताने वाले हैं जो कि केरल के पुलिस थाने में एक अर्धनग्न ट्रांसजेंडर का कथित वीडियो जो आज सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ है। इसके लिए एक महिला पुलिसकर्मी को बर्खास्त भी कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि पुलिस 22 मार्च को ट्रांसजेंडर को पब्लिक प्लेस से हटाते हुए अलपुझा दक्षिण पुलिस थाने ले गई थी। ट्रांसजेंडर पर आरोप था कि वो पब्लिक प्लेस पर हंगामा कर रहे हैं, जिसके कारण सड़कों पर जाम लग गया है, जिसकी वजह से पुलिस अलपुझा पुलिस थाने ले गई थी। इस बात से नाराज होकर ट्रांसजेंडर ने थाने में हंगामा किया और पुलिसकर्मियों के सामने कपड़े उतारने शुरू कर दिए और उस दौरान एक महिला पुलिसकर्मी ने किन्नरों का वीडियो भी बना लिया। महिला पुलिसकर्मी ने वीडियो बनाया और वायरल कर दिया, जिसके कारण पुलिसकर्मियों को शर्मिंदा होना पड़ा। पुलिस थाने के प्रमुख ने कहा कि जल्द ही इस मामले की जांच होगी और जो इसमें गुनाहगार होगा उसको उसके हिसाब से सजा भी दी जाएगी। next9 spiritual की रिपोर्ट।